Good morning dear subscriber, आज जो हमारा विषय है वो है fastner. Fastner क्या होता है? हमने गाड़ी में बहुत सारे fastner देखे होंगे, क्योंकि गाड़ी में बहुत सारे पार्ट्स लगे हुए हैं जिनको किसी न किसी विधि के द्वारा दो पार्ट्स को हम आपस में जोड़ते हैं। अगर हमें ये पता नहीं होगा कि इन पार्ट्स को कैसे जोड़ा गया है और इनको कैसे खोलना है और बाद में कैसे जॉइंट करना है, अगर हमें इसका नहीं पता होगा तो क्या होगा, हम जो पार्ट्स को खोलने के बाद उसको जोड़ेंगे वो सही तरीके से फिट नहीं होगा और इसकी वजह से क्या होगा, हमारे काम करने की क्षमता में जो है कमी आएगी। हमारा काम जो है हमें एक ही काम को बार-बार करना पड़ेगा। इसलिए आज का जो वीडियो है ये आप सबके लिए बनाया गया है ताकि आपको पता चल सके कि हम गाड़ी में कौन-कौन से fastner की का उपयोग करते हैं और कौन-कौन सी विधियों के द्वारा दो पार्ट्स को जोड़ा जाता है। क्योंकि अगर हम सही विधि का उपयोग करेंगे और सही विधि के द्वारा उस पार्ट्स को जोड़ेंगे तो हमारे काम करने की क्षमता भी बढ़ेगी और वो पार्ट्स को हमें बार-बार रिपेयर नहीं करना पड़ेगा। आज का चैप्टर है यूनिट दू-, दूसरा fastner. इसमें हम fastner के बारे में आज पढ़ेंगे। पहले आता है fastner. What is fastner? Fastner क्या होता है। दूसरा आता है टाइप्स ऑफ जॉइंट, अलग-अलग प्रकार के कौन से जॉइंट होते हैं, कौन से वो joints हैं, किन विधियों के द्वारा दो वस्तुओं को आपस में जोड़ा जाता है। मेथड ऑफ joints, उन वस्तुओं को जोड़ने का कौन-कौन सा तरीका है, किस विधि के द्वारा हम दो वस्तुओं को आपस में जोड़ सकते हैं। What is fastner? जैसे आप चित्र में देख रहे हो, गाड़ी जो है बहुत सारे पार्ट्स को मिलाकर बनी होती है। जैसे आप अलग-अलग पार्ट्स देख रहे हो, टेल गेट है, सनरूफ है, गाड़ी का इंजन का हुड है, फेंडर है, ये सभी जो है अलग-अलग पार्ट होते हैं। इनको किसी भी fastner विधि के द्वारा, जैसे वेल्डिंग है, वेल्डिंग के द्वारा इनको जोड़कर एक पूरी गाड़ी तैयार की जाती है। अब विषय ये आता है कि fastner होता क्या है। An automobile is a assembly of a large number of sub assembly and component. आप जानते हो कि जो ऑटोमोबाइल है बहुत सारी यूनिटों को मिलाकर और बहुत सारे कंपोनेंट्स को जोड़कर ये बनाई गई है। इसमें कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं, जैसे engine, clutch, gearbox, differential, wheel brakes आदि।
Automobile fastner are a collection of product that are used in automotive and vehicle assembly for joining these components. Automobile fastner जो होती हैं वो वो प्रोडक्ट होती हैं जिनकी मदद से इन जो सारे सब असेंबली को जोड़ा जाता है और एक पूरी गाड़ी का निर्माण किया जाता है। अब आता है टाइप्स ऑफ जॉइंट। जॉइंट जो है कितनी तरह के होते हैं। Joints जो हैं दो तरह के होते हैं। एक होता है kinematic joint, some of the components और सब असेंबली में मूव टुगेदर। काइनेमेटिक joints वो होते हैं जो जॉइंट जो हैं साथ में रोटेट भी करते हैं, नट बोल्ट साथ में रोटेट करते हैं। जैसे आपने देखा होगा प्रोपेलर शाफ्ट में, प्रोपेलर शाफ्ट के जो बोल्ट लगे होते हैं, जैसे प्रोपेलर शाफ्ट घूमती है वो भी प्रोपेलर शाफ्ट के साथ ही घूमते हैं। जैसे इंजन में आपने देखा होगा जो गजन पिन है और जहाँ पे कनेक्टिंग रॉड जो है क्रैंक शाफ्ट के साथ लगी होती है, ये सभी जॉइंट जो हैं आपस में कनेक्टिंग रॉड के साथ ही नट बोल्ट जो हैं घूमते हैं। इनको काइनेमेटिक्स जॉइंट कहा जाता है। अब आता है दूसरे जॉइंट कौन से होते हैं। दूसरे होते हैं फिक्स जॉइंट। फिक्स जॉइंट वो होते हैं जो गाड़ी के साथ जो है पार्ट्स के साथ नहीं घूमते हैं। जैसे आप देख रहे हो जो गियर बॉक्स जो है दो हिस्सों को जोड़ा गया है, किसके साथ? नट बोल्ट के साथ। पर जो नट बोल्ट जो है फिक्स हो जाते हैं, जो गियर बॉक्स असेंबली जो है चैसी के साथ लग जाती है, नट बोल्ट तो नहीं घूमते ना, इसलिए इस तरफ के जॉइंट को हम कहते हैं फिक्स जॉइंट, जो दो असेंबली को तो जोड़ता है पर असेंबली जो है वो घूमती नहीं है, उसके साथ नहीं घूमते हैं। अब आगे आता है मेथड ऑफ जॉइंट। हम किस किस विधि द्वारा दो पार्ट्स को जोड़ सकते हैं। पहले आता है मैकेनिकल Fastner. मैकेनिकल फास्टनिंग कौन सी होती है? स्क्रू। आपने घरों में भी देखा होगा, जैसे हम बिजली के प्लग लेते हैं, शू लेते हैं, उसमें भी जो है स्क्रू लगे होते हैं। बोल्ट्स होते हैं, बोल्ट्स जैसे घरों में जो हमारे दरवाजे होते हैं, दरवाजे के जो लॉक होते हैं वहाँ पे हम बोल्ट्स का उपयोग करते हैं। साइकिलों में, छोटा साइकिल हो चाहे बड़ा साइकिल हो, वहाँ पे हम बोल्ट्स का और नट का उपयोग करते हैं। रिबिट का उपयोग करते हैं। वेल्डिंग आपने देखा होगा, जो हम दो लोहे, जो लोहे के पार्ट्स को जहाँ पे हमें बार बार उसको उतारने की ज़रूरत नहीं पड़ती, फिक्स जॉइंट की ज़रूरत पड़ती है, वहाँ हम दो लोहे के पीस को वेल्डिंग करते हैं। ब्रेजिंग, ब्रेजिंग जो है वो तरीका है जिसके द्वारा जो पतली शीट होती है लोहे की, जो जो धातु होती है पतली होती है, जिसको वेल्डिंग के द्वारा नहीं जोड़ा जाता। अगर हम वेल्डिंग को साथ उसको जोड़ते हैं तो वो डैमेज हो जाती है, उस वहाँ पे हम ब्रेजिंग का उपयोग करते हैं। सोल्डरिंग का उपयोग हमने देखा होगा, जैसे हम टीवी और मोबाइल का रिपेयर का जो काम करते हैं, उनके पास एक सोल्डरिंग रॉड होती है, उसके द्वारा वो जो है छोटे छोटे पार्ट्स को, कंपोनेंट को joints लगाते हैं और वायर वायर को भी ज्वाइंट करते हैं। आगे आता है एडहेसिव बॉन्डिंग। अब एडहेसिव बॉन्डिंग क्या होती है? आपने देखा होगा जैसे क्विक फिक्स होती है, हमने कोई प्लास्टिक का पार्ट जोड़ना है, हम उसमें क्विक फिक्स लगा देते हैं, वो जो है एडहेसिव बॉन्डिंग है। हमने कोई तार को जोड़ना है, वहाँ पे हम टेप लगा देते हैं। किसी वस्तु को किसी दीवार के साथ चिपकाना हो, हम डबल टेप लगाते हैं। ये सभी जो हैं एडहेसिव बॉन्डिंग में आते हैं। आओ हम आगे विस्तार से पढ़ें। पहले पहले बच्चों आता है मेथड ऑफ joints. इसमें है मैकेनिकल Fastner. जब सारे Fastner देख रहे हो, ये नट बोल्ट हैं, ये स्क्रू हैं, ये देखो ये स्क्रू लगे हुए हैं, और ये नट बोल्ट्स हैं, रिबट्स हैं, ये सभी जो हैं मैकेनिकल Fastner में आते हैं। अब आगे आता है वेल्डिंग। वेल्डिंग क्या होता है? जैसे कि आप पिक्चर में देख रहे हो, ये गाड़ी जो है अलग अलग पार्ट्स को वेल्डिंग करके बनाई गई है। अब ये देखो एक आदमी जो है वेल्डिंग कर रहा है, जिस दोनों धातुओं को हमने जोड़ना होता है उसको दोनों को फिक्स करके इलेक्ट्रोड के साथ इसको हम, जो रॉड होती है इसको हम इलेक्ट्रोड कहते हैं, और जो होल्डर होता है उसमें हाई करंट आता है। जब जो इलेक्ट्रोड इस पीस के पास जाता है तो ये मेल्ट होना शुरू हो जाता है, और दोनों जो पीस हैं ये हीट होते हैं, और जो मेल्ट पीस जो मेल्ट जो इलेक्ट्रोड है उसमें मर्ज किया जाता है, और बाद में ठंडा होने के बाद ये वेल्डिंग ज्वाइंट बन जाता है। Welding is a fabrication process that join material using metals and thermoplastic. Plastic की भी वेल्डिंग होती है। कई बार आपने देखा होगा गाड़ी में जो रेडिएटर का जो बोतल होती है प्लास्टिक की, उसको भी प्लास्टिक वेल्डिंग की विधि से उसको भी वेल्ड किया जाता है। By using high heat to melt the parts together. इस विधि में क्या होता है, हाई हीट की जो ज़्यादा करंट जब हम फ्लो करते हैं, हीट ज़्यादा पैदा होती है, उसकी वजह से दोनों पार्ट्स जो हैं पहले मेल्ट होते हैं, फिर उनको जोड़ा जाता है and allow them to cool causing fusion. इस विधि को हम फ्यूजन विधि कहते हैं। बाद में इसको हमने पार्ट्स को दोनों को ठंडा करते हैं और ठंडा होने के बाद ये एक जो है परमानेंट जॉइंट बन जाता है। दूसरा आता है ब्रेजिंग। अब ये देखो जैसे छोटी पाइप्स है, जैसे हम घर में जो लोहे की चारपाई होती है उसके पाइप्स जो होती हैं जिनकी थिकनेस कम होती है, उसको हम ब्रेजिंग विधि के द्वारा, जिसको हम आम भाषा में गैस वेल्डिंग भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, इन दोनों पाइप में एक में ऑक्सीजन और दूसरे में एसिटिलीन गैसें होती हैं, जो नोजल होती है। और ऐसे हम एक रॉड लेके जिस भी जैसे हमने वेल्डिंग करनी हो, अगर कॉपर की करनी हो तो कॉपर की रॉड होती है, अगर स्टील की करनी हो तो स्टील की रॉड होती है। हम इस रॉड का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो बहुत ही ज़्यादा कम होता है और हम इसको हीट करके उसके उसके जगह को हम दोनों पार्ट्स में जो गैप होता है उसको हम फिल कर देते हैं और उस दोनों पार्ट्स को जोड़ देते हैं। Brazing is a metal joining process in which two or more metals item are joined together by melting and flowing a filler metal. Filler metal क्या होता है? जो हम लोहे की रॉड जहाँ कॉपर की रॉड लेते हैं, इसका मेल्टिंग पॉइंट जो है बहुत ही ज़्यादा कम होता है into the joint with the filler metal having a lower melting point than the adjoining metal. जो फिलर मेटल होता है उसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है, जो वेल्डिंग जो पार्ट्स को हम जोड़ रहे हैं उससे काफ़ी ज़्यादा कम होता है, इसलिए वो मेल्ट पार्ट जो है फिलर मेटल है वो पहले पिघल जाता है और इन दोनों जो पार्ट्स के बीच में जो गैप है उसको फिल कर देता है। आगे आता है सोल्डरिंग। जैसे आप देख रहे हो सोल्डरिंग आयरन है, हम इसने दोनों पार्ट्स को जोड़ना है, जहाँ हमने दो वायर को आपस में जोड़ना है ताकि ये बाद में आपस में अलग ना हो, तो हम वहाँ पे सोल्डरिंग करते हैं। Soldering is a process in which two or more items are joined together by melting and putting a filler metal solder into the joint. The filler metal having a lower melting point than the adjoining metal. इसमें भी सेम विधि है, पर इसमें जो क्या है मेल्टिंग पॉइंट जो है बहुत ज़्यादा कम होता है, इसलिए तार को वेल्डिंग करने के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स के पार्ट्स को हम वेल्डिंग करने के लिए सोल्डरिंग का उपयोग करते हैं। अब क्या जाता है एडहेसिव बॉन्डिंग। जैसे आप देख रहे हो ये ग्लू है जिसको हम क्विक फिक्स कहते हैं, टेप है, डबल टेप है, ये सभी जो हैं एडहेसिव बॉन्डिंग में आते हैं। Adhesive bonding is a process of joining two surface together usually with the creation of smooth bond. This type of adhesive use either direct contact और ए थर्ड सरफेस। थर्ड सरफेस कैसे होता है? जैसे डबल टेप है, हम दोनों पीस के बीच में एक डबल टेप लगा देते हैं, दूसरी तरफ वो एक पीस के साथ टच हो जाता है और दूसरी तरफ दूसरे पीस के साथ, और दोनों पीस को पार्ट्स को आपस में जोड़ देता है। इसको हम कहते हैं एडहेसिव बॉन्डिंग। ऐसे मुझे लगता है आप जो आपने जो पढ़ा है उसमें हमने पढ़ा जो फास्टनिंग क्या होती है और अलग अलग प्रकार के जॉइंट कौन कौन से होते हैं। इसमें हमने देखा मैकेनिकल फास्टनिंग जॉइंट कहते हैं जिसको, दूसरा हमने देखा वेल्डिंग जॉइंट, फिर हमने पढ़ा सोल्डरिंग किसे कहते हैं, फिर ब्रेजिंग और एडहेसिव बॉन्डिंग। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ऑटोमोबाइल से संबंधित आपको और NSQF के संबंधित आपको सारे ऑटोमोबाइल के वीडियो इस चैनल पर प्रस्तुत किए जाएंगे। अगर आपको ये चैनल अच्छा लगा है तो इसको सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आपका कोई सुझाव है तो वो भी मेरे साथ शेयर करें ताकि मैं अपनी वीडियो को और बढ़िया से बढ़िया बना सकूं। Thank you, thank you very much.